दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे WALTER DE LA MARE की एक पोएम द लिसनर्स। मैं आपको बता दूं, ये पोएम थोड़ी सी भूतिया टाइप की पोएम है दोस्तों। हम आगे पढ़ेंगे तो हमें सब पता चल जाएगा। तो इस पोएम की शुरुआत होती है एक सवाल से, इज देयर एनीबडी देयर? क्या अंदर कोई है? इस लाइन का मतलब यह है, क्या अंदर कोई है? सैड द ट्रैवलर, एक ट्रैवलर है जो कहीं पहुंचा है, शायद किसी घर के बाहर, और पूछता है कि अंदर कोई है। नॉकिंग द मूनलिट डोर, यहां पे मूनलिट डोर मतलब रात की चांद की रोशनी में एक दरवाजा है जो चमक रहा है और उसको हमारा ट्रैवलर खटखटाता है। नॉकिंग का मतलब ठक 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 करना। एंड हिज हॉर्स, और उसका घोड़ा क्या करता है? इन द साइलेंस, वो साइलेंस में खड़ा हुआ है, वो शायद घोड़े पर ट्रैवल करके आया है, उसका घोड़ा साइलेंस में चुपचाप खड़ा है। चैम्ड द ग्रासेस, वो घास खा रहा है, वहां पर घास जो है ना, of the forest ferny floor. ये लाइन पढ़कर हमें लगता है वो घर शायद जंगल के आसपास बना हुआ है, इसलिए बोला गया है फॉरेस्ट फर्नी फ्लोर। तो जंगल की जो घास है उसको वो घोड़ा खा रहा है। यहाँ पे फर्नी फ्लोर का मतलब है घास का फ्लोर। उम्मीद करता हूँ फर्स्ट स्टैंजा आपको समझ में आया है। एक अननेम्ड ट्रैवलर एक जगह पर पहुंचता है, दरवाजा खटखटाता है, बोलता है क्या कोई अंदर है? वो घर शायद किसी फॉरेस्ट के आसपास बना हुआ है और पास ही में उसका घोड़ा खड़ा हुआ है जो फॉरेस्ट में जमीन पर जो उगी हुई घास है उसको खा रहा है। वो ट्रैवलर इंतजार कर रहा है कि कोई उसे अंदर से जवाब देगा। बड़ा ही घोस्टली एनवायरनमेंट है दोस्तों। अचानक से क्या होता है, and a bird flew up out of the turret above the traveller's head. अचानक से क्या होता है, एक पक्षी निकलकर ट्रैवलर के सिर के ऊपर से, उसके हेड के ऊपर से उड़कर चला जाता है। वो पक्षी कहां से निकलता है? टरेट में से। ये टरेट क्या होता है? बेसिकली वेस्ट में घरों के ऊपर एक टावर बनता है कुछ इस टाइप का, उनको बोला जाता है टरेट। तो एक पक्षी छुपा हुआ था इसके अंदर। ट्रैवलर ने जब जाके दरवाजा खटखटाया तो वो पक्षी निकलकर बाहर आया और उड़कर चला गया। And he smote upon the door again a second time. तो ट्रैवलर ने क्या किया, सेकंड टाइम फिर से दरवाजे पर जोर से खटखटाया और इस बार थोड़ा फोर्सफुली खटखटाया और फिर से अपना क्वेश्चन रिपीट किया, इज देयर एनीबडी देयर, क्या अंदर कोई है? ही सेड, उसने कहा, बट लेकिन no one descended to the traveller, कोई भी उस घर से बाहर नहीं आया ट्रैवलर से मिलने के लिए। No head from the leaf fringe और ना ही ऊपर से लीफ फ्रिंसल से, यानी कि पत्तियों से ढकी हुई खिड़की से किसी ने ऊपर से झांक कर देखा, किसी का हेड बाहर नहीं आया, ये देखने के लिए कि दरवाजे पर कौन खड़ा है और कौन चिल्ला रहा है बार बार। ये आगे वाली लाइन में बोल रहे हैं ना, लीन्ड ओवर मतलब ऊपर से झुककर किसी ने भी नहीं देखा, and looked into his grey eyes.
यानी ट्रैवलर की ग्रे आइज़ में देखने के लिए ऊपर से किसी ने भी नहीं झांका खिड़की में से। Where he stood perplexed and still ये दोस्तों, इस परप्लेक्स्ड वर्ड को नोट कर लेना, इसका मतलब होता है कंफ्यूजन में खड़े रहना। एक इंसान जिसको कुछ भी समझ में नहीं आता, उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है परप्लेक्स्ड तो वो चुपचाप खड़ा रहता है और सोचता रहता है कि कोई जवाब क्यों नहीं दे रहा है? क्या कोई अंदर है नहीं? लेकिन ऐसा नहीं था दोस्तों, आगे वाली लाइन में पोएट बोलते हैं but only a host of phantom listeners कुछ फैंटम्स यानी कि प्रेत प्रेत आत्माएँ थी अंदर, थे, भूत थे अंदर। वो लोग उस आदमी के लिसनर्स थे। वो लोग सुन रहे थे उस आदमी की आवाज़ को जब वो दरवाज़ा खटखटा रहा था। That dwelt in the lone house जो लोग उस लोन हाउस में, उस वीरान सुनसान घर के अंदर रहते हैं then stood listening in the quiet of the moonlight जो चुपचाप चाँद की रोशनी में खड़े होकर उस आदमी की आवाज़ को सुन रहे थे टू that voice उस आवाज़ को सुन रहे थे from the world of man कि एक ज़िंदा आदमी बाहर आया है, दरवाज़ा खटखटा रहा है और पूछ रहा है कि क्या कोई अंदर है, उस आवाज़ को ये फैंटम्स यानी कि प्रेत आत्माएँ सुन रही थी। आगे की लाइंस थोड़ी सी डरावनी है, सुनना। Stood thronging the faint moon beams on the dark stair वो घोस्टली बींग्स जो थे ना, यानी कि भूत प्रेत आत्माएँ, वो स्टेयर्स के पास में खड़े थे, जहाँ पर मून बीम्स यानी कि चाँद की रोशनी आ रही थी that goes down to the empty hall चाँद की रोशनी नीचे की तरफ़ एम्प्टी हॉल में जा रही थी। Hearkening in an air stirred and shaken by the lonely traveller's call वो अंदर से वीरान सुनसान घर का एकदम क्वाइट एटमॉस्फेयर था और उन लोगों को उस ट्रैवलर लोनली ट्रैवलर की आवाज़ सुनाई दे रही थी अंदर की तरफ़। ऐसा लग रहा था कि उस ट्रैवलर की आवाज़ ने उस घर की शांति को भंग कर दिया मतलब डिस्टर्ब कर दिया उन लोगों को, प्रेत आत्माओं को डिस्टर्ब कर दिया। नेक्स्ट स्टेंजा में बाहर का सीन है। बाहर खड़े उस ट्रैवलर के बारे में बताया जा रहा है कि and he felt in his heart मतलब उस ट्रैवलर को अपने दिल के अंदर फील तो हो चुका था। There strangeness कि इस घर में कुछ तो स्ट्रेंज है, कुछ तो अजीब है। Their stillness answering his cry उन भूतों की चुप्पी, उन भूतों की साइलेंस उस आदमी के चिल्लाने का जवाब दे रही थी। जबकि उस आदमी का घोड़ा वाइल his horse moved वो मूव हुआ लेकिन वो डिस्टर्ब नहीं हुआ उसके चिल्लाने से। क्रॉपिंग द डार्क टर्फ वो अभी भी अपनी घास चबाने में लगा हुआ था। Neath the starred and leafy sky यहाँ पे दोस्तों नीत का मतलब है बेनीत बेनीत का मतलब नीचे। आसमान में ऊपर तारों भरा आकाश था और पेड़ पौधे थे।
अब उसको जब जवाब नहीं मिला तो वो क्या करता है? फॉर ही सडनली, वो अचानक से स्मॉट ऑन द डोर. दोस्तों यहाँ पे स्मॉट का मतलब है स्माइट की सेकंड फॉर्म है स्मॉट। वो अचानक से फिर से जोर से दरवाजा खटखटाता है, इवन लाउडर, अब और भी ज्यादा तेज आवाज में वो बोलता है। लिफ्टेड हिज हेड, वो अपना सिर ऊपर की तरफ उठाता है, चिल्लाकर बोलता है। उसको अंदाजा तो था कि कोई अंदर है जो उसे सुन रहा है, उसके लिसनर्स हैं। वो बोलता है टेल देम I केम, कि उनसे कहना मैं आया था। शायद वो किसी से मिलने आया था यहाँ पे, इसलिए बोल रहा है कि उनसे कहना मैं आया था। एंड नो वन आंसर्ड, जब मैं आया तो किसी ने जवाब नहीं दिया। That I kept my word, मैंने अपना, अपने वर्ड्स रखे, यानी कि अपना प्रॉमिस रखा। He said, वो कहता है कि मैंने अपना प्रॉमिस रखा, मैं यहाँ पर आया था, उनसे कह देना, लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया। शायद वो किसी से मिलने आया था, किसी से प्रॉमिस किया था कि मैं मिलने आऊंगा। फिर हो सकता है कि ट्रैवलर पहले भी यहाँ पर आ चुका है। कहता है कि बता देना मैं यहाँ पर आया था, किसी ने जवाब नहीं दिया, इसलिए मैं जा रहा हूं, मैंने अपना प्रॉमिस रखा। Never the least made the listeners, इसका मतलब यह है कि उन लिसनर्स ने, यानी कि उन प्रेतों ने इस बात का भी कोई जवाब नहीं दिया, कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। Though every word he spake, तो उस ट्रैवलर ने जो भी बोला था, fell echoing through the shadowiness of the still house, उस घर के अंदर उसकी आवाज गूंजी, यानी एको हुई उसकी आवाज की। From the one man left awake, ये उस ट्रैवलर की बात की जा रही है, ये उस ट्रैवलर के लिए बोला गया है। उस एनवायरनमेंट के अंदर एक ही इंसान था जो जिंदा था, वो ट्रैवलर। उसके मुंह से आवाज आ रही थी और उस आवाज ने उन प्रेतों को डिस्टर्ब कर दिया था। उसकी आवाज उस घर में गूंज रही थी, एको कर रही थी। They heard his foot upon the stirrup. ये स्टिरप का मतलब होता है घोड़े के ऊपर इस तरह से बांधा जाता है ना पैर रखने के लिए। तो उन लोगों ने आवाज सुनी कि वो आदमी अपने घोड़े पर बैठ गया है। And the sound of iron on stone, और पत्थरों पर आयरन की आवाज़ आ रही थी। शायद वो घोड़ा चल रहा था, उसके पैरों में जो नाल लगी हुई थी वो मेटल की थी, इसलिए चलने की आवाज़ आ रही थी उस घोड़े की, जैसे आयरन और स्टोन आपस में टकरा रहे हों। आखिरी लाइन ये है, and how the silence surged softly backward, और उस ट्रैवलर के जाने की बाद में वो साइलेंस, वो चुप्पी फिर से वापस आ गई। उस चुप्पी को डिस्टर्ब कर दिया था ना उस ट्रैवलर ने। When the plunging hoofs were gone, क्योंकि यहाँ पर उस ट्रैवलर की बात की जा रही है कि ट्रैवलर और उसका घोड़ा वहां से चले गए। प्लंगिंग हूफ्स उस ट्रैवलर और उसके घोड़े को ही बोला जा रहा है। यहीं पर ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।